जैसरी किशना रादे रादे स्वागत है आप सभी का मेरी एक और नई वीडियो में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं और आप जानने वाले हैं कि आप नावी और पेट से यानि कि जो प्रेगनेंट मैला होती हैं उसकी नावी और पेट से आप कैसे पता कर सकती है जो नावी बटन होता है उससे और आप पेट से कैसे आसानी से चुटकियों में पता कर सकती है कि आप पी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का है या लड़की जी यहां बिल्कुल बहुत ही अन्भवी हमारी दादी माँ ह आपके साथ हम भी शेयर करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी आने वाली प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियो का नौटिफिकेशन पाने के लिए तो गाइस होता क्या है जब भी आप मा बनती हैं इसको आपको एक जिग्यासा होती है जानने की जो कि हर गरवती महिला को होती है ये जानने की और ये जो वीडियो में बोलते हैं लेकिन गलत भी नहीं होते हैं तो दोस्तो विडियो पसंद्द आँ तो विडियो को end नहीं लाइक करें श्यर करें तो आईए जान लेते हैं कैसे पता पता कर सकती हैं九व मारा बेटा बेटी में बेदवाग करना नहीं है दोस्तो बहुते हैं और तो दोनों हनों ही संतान भरबर होती है चाहे हम बेटा और चाहे हम इसलों प्यार दें और इसलों बेल् Ren वो अगर डार्क आपको एकदम से दिखने लग गई है और बिल्कुल डार्क नजर आ रही हो नावी से नीचे नीचे मतलब नावी बटन तक ही वो समाप्त हो जाती है इतनी ही लाइन होती है या फिर कई महिलाओं का क्या होता है नाव नीचे से लेकर उपर तक नावी मतलब और नावी बटन के उपर से लेके सीधी लाइन जाती है, इस्टेट विलकुल, तो ये एक बेबी वाय होने का संकेत माना जाता है, अब नावी बटन से कैसे पता कर सकती है, अगर आपको जो नावी बटन है, वो बाहर की साइड निकला हुआ है, और उसमें खुजली बहुत करने की हमने आपको पताया, पेट से आपको इस तरीके से पता करना है, आपको अगर पांच्वे, छट्वे महीने में आपका पेट जो है, नीचे की साइड लटका हुआ नजार आता है, नीचे की साइड वेट रहता है ज्यादा बच्चे का, और आपको ऊपर से, मतलब याइप में नहीं अंड़ा शेप आकार में आपका होता है तो ऐसा माना जाता है बेबी वोई होने के संकेत होते हैं दोस्तों ये लेकिन आपको ये चीज श्रब और स्रब जिग्यासा और उत्सक्ता के तोर पर ही देखने हैं हमारी जो वीडियो और ये सिम्टम्स आपको दे